हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं संपत कुमार। आज की इस वीडियो हम लोग बात करेंगे पावर ऑफ अटाॅर्नी क्या है, इसको तैयार करने का क्या-क्या कानूनी प्रक्रिया है, पावर ऑफ अटाॅर्नी कितने प्रकार के होते हैं और पावर ऑफ अटाॅर्नी किन-किन परिस्थिति में बनाना चाहिए। साथ ही पावर ऑफ अटाॅर्नी से होने वाला नुकसान के बारे में भी इस वीडियो में चर्चा करेंगे। चलिए सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं पावर ऑफ अटाॅर्नी क्या है और इसे तैयार करने का क्या कानूनी प्रक्रिया है। पावर ऑफ अटाॅर्नी एक कानूनी दस्तावेज है जिसके द्वारा आप अपना कोई प्रॉपर्टी को बेचने अथवा उस पर किसी प्रकार का कोई निर्णय लेने का अधिकार दूसरा व्यक्ति को दे सकते हैं। यदि आपका अकाउंट किसी बैंक में है तो उस अकाउंट को मेंटेन करने के लिए आप अपना कोई पसंदीदा व्यक्ति के नाम पावर ऑफ अटाॅर्नी बना सकते हैं। इसी प्रकार यदि आपका कोई मुकदमा कोर्ट में लंबित है तो आप पावर ऑफ अटाॅर्नी के माध्यम से कोई दूसरा व्यक्ति को मुकदमा में पैरवी के लिए नियुक्त कर सकते हैं। यहाँ पर आपको जितना अधिकार था मुकदमा से संबंधित निर्णय लेने का, उतना ही अधिकार उस व्यक्ति को भी होगा जिसके नाम आप पावर ऑफ अटाॅर्नी बनाते हैं। मान लेते हैं आपका नाम ए है और आप बी के नाम से पावर ऑफ अटाॅर्नी बना रहे हैं, तो यहाँ पर कानूनी भाषा में आपको यानी ए को प्रिंसिपल और बी को एजेंट कहा जाएगा। अब चलिए हम लोग बात कर लेते हैं पावर ऑफ अटाॅर्नी को कैसे बनाया जाएगा। पावर ऑफ अटाॅर्नी बनाने के लिए कम से कम पाँच सौ रुपया का नॉन जुडिशियल स्टाम्प पेपर पर नोटरी के द्वारा इसे बनाया जा सकता है। आपको पावर ऑफ अटाॅर्नी बनाते समय अपने साथ पहचान पत्र और कम से कम दो गवाह को भी साथ लेकर जाना होगा। पावर ऑफ अटाॅर्नी पर कम से कम दो गवाह का सिग्नेचर होना कंपलसरी है, यानी कि दो गवाह यदि आप नहीं लेकर जाते हैं तो आपका पावर ऑफ अटाॅर्नी तैयार नहीं किया जा सकता है। यदि रजिस्ट्रेशन एक्ट का सेक्शन 17 और 70 बी को देखें तो पावर ऑफ अटाॅर्नी को रजिस्टर्ड कराना अनिवार्य नहीं है। फिर भी यदि आप इसको रजिस्टर करवा लेते हैं तो ये ज़्यादा वैल्यूएबल होगा। यानी कि बिना रजिस्टर्ड किया गया पावर ऑफ अटाॅर्नी को यदि रजिस्टर्ड किया गया पावर ऑफ अटाॅर्नी से तुलना करें तो रजिस्टर्ड किया गया पावर ऑफ अटाॅर्नी काफ़ी वैल्यूएबल होगा। वैसे भी पावर ऑफ अटाॅर्नी को रजिस्टर्ड कराना काफ़ी आसान है। आप अपने क्षेत्र के रजिस्ट्रार महोदय के ऑफिस में जाकर इसे रजिस्टर करवा सकते हैं। अब चलिए हम लोग बात कर लेते हैं पावर ऑफ अटाॅर्नी कितने प्रकार का होता है। मुख्य रूप से पावर ऑफ अटाॅर्नी दो प्रकार का होता है। स्पेशल पावर ऑफ अटाॅर्नी, इसे शॉर्ट में हम लोग SPA के नाम से जानते हैं। सेकेंड है जनरल पावर ऑफ अटाॅर्नी, इसे शॉर्ट में हम लोग GPA के नाम से जानते हैं। अब चलिए हम लोग बात कर लेते हैं स्पेशल पावर ऑफ अटाॅर्नी के बारे में। SPA के द्वारा कोई एजेंट को खास काम के लिए ही नियुक्त किया जाता है। उदाहरण के लिए यदि आपका कोई मुकदमा कोर्ट में लंबित है तो उस मुकदमा का पैरवी के लिए आप एजेंट को नियुक्त कर सकते हैं। जैसे ही आपका मुकदमा का जजमेंट आएगा वैसे ही स्पेशल पावर ऑफ अटाॅर्नी का मान्यता स्वतः रद्द हो जाएगा। यहाँ पर मैं पैरवी शब्द का उपयोग दो तीन बार कर चुका हूँ। वैसे तो पैरवी शब्द का अर्थ कुछ अलग होता है, लेकिन यहाँ पर पैरवी शब्द का अर्थ है कि कोर्ट द्वारा आपके मुकदमे में दिए गए समय व तिथि पर उपस्थित होकर मुकदमे का निवारण में सहयोग करना। अब चलिए हम लोग जनरल पावर ऑफ अटाॅर्नी के बारे में बात कर लेते हैं। यदि आप एक से अधिक कार्य करने के लिए एजेंट को नियुक्त कर रहे हैं तो ऐसी परिस्थिति में किया गया power of attorney general power of attorney कहलाता है। यानी कि जनरल पावर ऑफ अटाॅर्नी में आप मल्टीपल कार्य के लिए एजेंट को नियुक्त कर सकते हैं।
अब चलिए हम लोग पावर ऑफ अटाॅर्नी का वैधता के बारे में बात कर लेते हैं। जिस डेट में पावर ऑफ अटाॅर्नी तैयार किया गया है उस दिन से तीन साल तक पावर ऑफ अटाॅर्नी मान्य होगा, उसके बाद स्वतः रद्द हो जाएगा। यदि पावर ऑफ अटाॅर्नी बनाने के बाद प्रिंसिपल या एजेंट का मृत्यु हो जाता है या पागल हो जाता है तो ऐसे परिस्थिति में भी पावर ऑफ अटाॅर्नी रद्द हो जाएगा। साथ ही प्रिंसिपल और एजेंट आपसी सहमति से भी पावर ऑफ अटाॅर्नी को जब चाहे रद्द कर सकता है। यदि प्रिंसिपल पावर ऑफ अटाॅर्नी को रद्द करना चाहता है और एजेंट पावर ऑफ अटाॅर्नी को रद्द नहीं करना चाहता है तो ऐसे परिस्थिति में principal revoke power of attorney का नोटिस एजेंट को भेजकर इसे रद्द कर सकता है। अब चलिए हम लोग ड्यूरेबल पावर ऑफ अटाॅर्नी के बारे में बात कर लेते हैं। ड्यूरेबल पावर ऑफ अटाॅर्नी का मतलब उस पावर ऑफ अटाॅर्नी से होता है जिसको बनाते समय प्रिंसिपल ने साफ तौर पर यह लिखा हो कि उसके अक्षम हो जाने पर या किसी कारणवश डिसेबल हो जाने पर पावर ऑफ अटाॅर्नी जारी रहेगा। ड्यूरेबल पावर ऑफ अटाॅर्नी के तहत एजेंट प्रिंसिपल का मेडिकल केयर से संबंधित फैसला लेने का अधिकार रखता है। ड्यूरेबल पावर ऑफ अटाॅर्नी को health care power of attorney के नाम से भी जाना जाता है। पावर ऑफ अटाॅर्नी बनाने के पश्चात एजेंट प्रिंसिपल के साथ किसी प्रकार का कोई धोखाधड़ी करता है या कुछ ऐसा फैसला लेता है जिससे प्रिंसिपल को नुकसान हो जाए, तो ऐसे नुकसान का भरपाई एजेंट को करना होगा। साथ ही प्रिंसिपल एजेंट के खिलाफ धोखाधड़ी का मुकदमा भी कर सकता है। धोखाधड़ी के बारे में यदि आप विशेष जानकारी चाहते हैं तो इस टॉपिक पर मैं पहले ही वीडियो बना चुका हूं, उसे आप देख सकते हैं। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने मित्रों के साथ शेयर कीजिए। साथ ही यदि वीडियो संबंधित आप कुछ पूछना चाहते हैं तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं।